हेलो फ्रेंट्स मेरी टके क्रियेशन्स पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए ये खूब सूरसे बेबी शूज लेकर आई हूँ ये शूज तीन महीने से लेके छे महीने के बच्चे को इजिली आ जाएंगे और ये शूज बनाने बहुत ही असान है और ये बनकर देखिए बहुत ही खूब सूरत लगते हैं शूज के लिए हमने पचास फंदे लिए हैं फंदे डाल कर अब ये देखिए उल्टी साइड से हमने ये सबी फंदों को उल्टा बुनाई करना है अब हम देखिए सीधी साइड आगें सीधी साइड से हमने पहला फंदा उतार लेना है धागा आगे की तरफ करेंगे सारे फंदों को हम उल्टा बुनाई करेंगे आखिर का फंदा हम सीधा बुनाई कर देंगे अब फिर देखिए हम उल्टी साइड आगे रॉंग साइड पहला फंदा हमने उतार लिया सबी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे अब हम देखिए उल्टी साइड से भी उल्टा बुनाई करेंगे और सीधी साइड से भी उल्टा ही बुनाई करते जाएंगे अब ये हम शूका बेस बना रहे हैं और अब हम ये धारियां बनाएंगे अब ये हमारे शूका बेस बनकर तयार हो गया अगर हम धारियां गिने तो एक, दो, तीन, चार और पांच, ये पांच धारियां हमने बना लिया हैं, अब हम सीधी साइड से देखिए, दूसरे रंग का वूल अटैच करेंगे, अब हम दूसरे रंग से, तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर हम तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, अब हमने ये सारी सलाई को ऐसे ही बुनाई करना है, अखिर में हमने ये दो फंदे सीधे बुनाई कर देने अब हम देखिए उल्टी साइड आगे रॉंग साइड रॉंग साइड से हमने देखिए जो फंदे हमने पहले सीधे बुनाई किये थे अब वोई फंदे फिर से हम सीधे बुनाई करेंगे जो बिना बुने उतारे थे वो फंदे हम बिना बुने उतार लेंगे तो हम पहला फंदा उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे अब ये एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे धागा पिछे करेंगे तीन फंदे सीधे धागा आगे करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे धागा पिछे करके तीन फंदे सीधे अब हम ये सारी सलाई को ऐसे ही बुनाई करेंगे अब हम सीधी साइड आगे राइट साइड अब हम पहले वाले रंग से बुनाई करेंगे तो अब हमने देखिए अब हमने एक, दो, तीन ये तीन फंदे हमने पहले वाले रंग से सीधे बुनाई करेंगे तो ये फंदा हम अब बिना बुने उतारेंगे तो देखिए हमने पहले वाले रंग से एक फंदा सीधा एक फंदा बिना बुने उतारेंगे अब ये एक, दो, तीन ये तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे जो फंदा हमने बिना बुने उतारा था अब ये तीन फंदे हमने सीधे बुनाई किये अब ये एक फंदा बिना बुने उतारेंगे फिर एक दो तीन ये तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे फिर एक फंदा बिना बुने उतारेंगे तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे अब हम सारी सलाई को ऐसे ही बुनाई करेंगे और अखिर का फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे अब हम देखे उल्टी साइड आगे रॉंग साइड से हमने जो फंदे बिना बुने उतारे थे वो फंदे उतार लेंगे बाकी फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे तो पहला फंदा हमने उतार लिया धागा पीछी करेंगे तीन फंदे सीधे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे फिर धागा पीछी करेंगे तीन फंदे सीधे धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे धागा पीछी करेंगे तीन फंदे सीधे धागा अपनी तरफ करके एक फंदा बिना बुने उतारेंगे धागा पीछी करके तीन फंदे सीधे अब हम ऐसे ही ये सारी सलाई को बुनाई करेंगे अब फिर देखिए हम सीधी साइड आगे अब हम फिर से दूसरे रंग से बुनाई करेंगे जैसे हमने डिजाइन की ये दूसरे रंग से पहली सलाई बनाई थी सेम वैसे बनानी है अब दूसरे रंग से हमने ये देखिए तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे ये एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे ये देखिए एक दो तीन अब ये तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे तीन फंदे सीधे बुनाई करेंगे इस ही बहँने सावी है ढिना बुने उतारेंगे अब हमने देखिए 2 दो सलाइंगे धिधानी संस्वात स कृले रंग उतारी सीति ती अन्य वाला है यह सारी थे पहले वाले रंग से सीधी बुनाई दो एक आप करेंगे झाल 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 अब हम उल्टी साइड आगें रॉंग साइड से हमने पहला फंदा उतार लिया और सारी सलाई हम उल्टी भुनाई करेंगे अब हम देखिए सीधी साइड आगें अब हम शूंक के फंदे घटाएंगे तो ये टोटल हमारे 50 फंदे हैं पंद्रां पंद्रां फंदे हम दोनों साइड रखेंगे भीच में हमारे 20 फंदे आएंगे 15 15 and 20 स्टिचेज तो हम पहले ये 15 फंदों को देखिए कैसे बुनाई करना है हम ये एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे इसको एक गिनेंगे हमने ये 15 फंदों को बुनाई कर लिया ये उल्टा उल्टा अब हम बीच में हमारे ये 20 फंदे हैं इनको दो फंदों का देखे उल्टा हमने एक बनाया एक फिर दो फंदों का उल्टा बनाया दो फिर दो फंदों का उल्टा बनाया तीन फिर दो फंदों का उल्टा बनाया चार फिर ये देखे दो फंदों का उल्टा बनाया पांच छे साथ आठ नौ और दस ये हमने बीस फंदों को दस बार दो दो फंदों का एक बनाया बाकी बचे हमारे ये फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे आखिर का फंदा सीधा बुनाई करेंगे अब हम उल्टी साइड आगे रॉंग साइड रॉंग साइड से हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे तो पहला फंदा उतार लिया और सभी फंदों को हम उल्टा बुनाई कर देंगे अब फिर हम सीधी साइड आगे अब फिर हम फंदे घटाएंगे तो हमने ये पहला फंदा बिना बुने उतार लिया इसको हम एक गिनेंगे अब हम देखिए ये चौदा फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे ये एक हो गया बाकी बचे ये चौदा फंदे पंद्रा फंदे टोटल हो जाएंगे तो दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा और पंद्रा भीच में हमारे ये दस फंदे हैं, इनको दो, दो फंदों का एक बनाएंगे तो ये हम पांच बार बनाएंगे ये दो फंदों का एक बनाया, एक, फिर दो फंदों का एक बनाया, दो, फिर दो फंदों का एक बनाया, तीन, ये देखिए, चार, और पांच ये हमने दस फंदों को घटा लिया बाकी बचे फंदे हम उल्टे बुनाई कर देंगे अब हम उल्टी साइड आगे रॉंग साइड से हम पहला फंदा उतार लेंगे सभी फंदों को उल्टा बुनाई करेंगे wrong side से हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे अब हम देखें सीधी साइड आगे अब हमारी सलाई पे टोटल 35 फंदे रहे गए अब हम शूका उपर का भाग बनाएंगे तो वो कैसे बनाना है पहला फंदा हमने उतार लिया एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे नागा पिछे करेंगे दो फंदे सीधे बुनाई करेंगे धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बुनाई करेंगे फिर दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे दो फंदे उल्टे अब हम सबी फंदों को ऐसे ही बुनाई करेंगे अब हम देखिए उल्टी साइड आगें उल्टी साइड से प्याला फंदा उतार लिया अब दो फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे दो फंदे उल्टे फिर दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे अब हम देखिए सारी सलाई को ऐसे ही बुनाई करेंगे जैसे जैसे हमें फंदे दिखाई दे रहे हैं वैसे वैसे हमने ये फंदों को बुनाई करना है अब हमने ये शू का बॉडर वाला पार्ट बना लिया है उपर का भाग बना लिया है यह ऐसे करके हमने यह टोटल 11 सलाईया बुनाई की है अब हम उल्टी साइड से इसको बंद करेंगे तो हमने इसको कैसे बंद करना है यह दिखिए हमने यह दो फंदों को उल्टा ऐसे एक बनाना है फिर इस फंदे को हम सलाई पे लेंगे फिर दो फंदों का हम एक बनाएंग फिर इस फंदे को सलाई पे लिया दो फंदों का हम एक बनाएंगे ये फंदे हम टाइट बन नहीं करेंगे अब हम सभी फंदों को ऐसे ही बन करेंगे अब हम यहां से धागे को काट देंगे और इसको पक्का कर देंगे ये दिखें ये हमारा शू बन कर तयार हो गया अब ये सीधी साइड हमारी उपर की तरफ है इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे तो अब ये उल्टी साइड हमारी बहार की तरफ आ गई हम पहले इसको यहां से और यहां तक इसकी सिलाई करेंगे यहां पर हम इसको राउंड सिलाई करेंगे तो हमने यही वाला धागा सुई में डाल लेंगे ले औरो हमने करेंगे यहां से और ये यहां अब हम इसका नीचे वाला पाठ से लाई करेंगे अब ये पाठ हम राउन से लाई करेंगे तो देखिए हमने इसको पास पास ऐसे टांके लेने है अब यहां से हम पक्का कर देंगे अब मैं आपको शू को सीधा करके दिखाती हूं यह देखिए यह हमारा शू बनकर तयार हो गया अब हम यहां पर बो लगा देंगे यह डोरी वाली बो बनाने के लिए यह देखिए हमने डबल धागा ले लिया है उनका और यह आप अपने मुताबक इसका धागे को ले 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 और यहां पर इसको ऐसे बंद है और यहां पर यह दोनों साइड से यह हमने ऐसे पकड़ लिया अब जैसे हम डोरी बनाते हैं ये देखिए इसको हमने ऐसे गोल-गोल घुमाते जाना है एक साइड से हमने पकड़ के रखना है और यहां से हमने इसको गोल-गोल घुमाते जाना है अब ये देखिए हमने ये टाइट इसको गोल-गोल घुमाकर इसको बल डाल लिए अब हम इसको ऐसे ये वाले किनारे को ऐसे पकड़ के हम इसको यहां से निकाल देंगे और यह देखिए यह हमारी डोरी बन गई और यहां पर हम इसको नौट लगा देंगे गांट लगा देंगे यह देखिए और यहां पर हम इसको कटिंग कर देंगे ऐसे आप लंबी डोरी बनाके शू में जब हम डोरी डालते हैं तो ऐसे हम डोरी बनाते हैं अब हम इसकी बोव बनाएंगे तो कैसे बनानी है इसको ऐसे एक लूप बना ली फिर हम इसको ऐसे उंगली के उपर घुमा के जैसे हम शू का लेस बांगते हैं सेम वैसे ही इसको हमने बनाना है यह दिखिए यह हमारी बोव बन गई अब यहां पर हम फ्रंट पे इसके ऐसे बोव लगा देंगे ऐसे यह खूबसूरत से शूज आप अपने बेबी के लिए बनाएं प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद